एक अधूरी प्रेम कहानी, एक लड़के को एक लड़की से प्यार हो गया नहीं नहीं, सच बात तो ये है कि एक गरीब लड़के को एक अमीर घर की लड़की से प्यार हो गया, लड़की के प्यार में पागल लड़का अपने आप पर काबू न रख सका, एक दिन उसने की को प्रपोज कर दिया सोचिए आगे क्या हुआ होगा आपने बिल्कुल सही समझा अमीर लड़की ने उसका मजाक उडाते हुए कहा तुम्हारी पूरे महीने की कमाए और मेरे एक दिन का खर्चा एक बराबर है बस इतनी ही बराबरी है हम दोनों में और बाकी सब जमीन और आस्मान जैसा है तुम सोचते हो कि तुम जैसे किसी से मैं शादी कर सकती हूँ मैं तुम से कभी प्यार करना तो दूर ऐसा सोचना भी पसंद नहीं करूंगी इसलिए मेरे बारे में भूर जाओ और अपने स्तर की किसी और को ढूंधो और उससे शादी करो सोचिए कि आप किसी से बेपनाह प्यार करते हो और वो आपको इतनी निर्दैता से शब्दों के तीर आपके प्यार भरे दिल पर छोड़ दे कैसी हालत होगी आपकी बिचारा गरीब लड़का आहत होकर खून के आंसू पीकर वहाँ से सिर जुका कर चला गया इतनी कथोरता से ठुकराए जाने के बावजूद पता नहीं क्यू लड़का उसे कभी भी भुला नहीं पाया शायद सच्चा प्यार ऐसा ही होता है इस घचना को लगभग दस साल बीट गए एक दिन वो गरीब लड़का और अमीर लड़की गलती से एक शौपिंग मॉल में एक दूसरे से टकरा गए लड़की ने तुरंट उस लड़के को पहचान लिया और कहा अरे तुम तुमने अपने स्तर की कोई लड़की धूंड कर उससे शादी किया नहीं मैंने अब एक बहुत ही स्मार्ट आदमी से शादी कर ली है जिसकी एक महीने की सेलरी दस लाक रुपे हैं क्यूं अच्छा हुआ ना मैंने तुमसे शादी नहीं की लड़का उस लड़की की अब भी परवा करता था वो उसके दर्दनाक शब्दों उसने आज भी पहले की तरह ही सुनकर अपने आशु रोक लिये और कुछ नहीं कहा लड़की अकेली मौल नहीं आई थी उसका पती उन्हें बाते करते देख उनके पास आपहुचा लेकिन इससे पहले की लड़की कुछ बोल पाती उसके पती ने तुरंट उस लड़के को पहचान लिया जिससे वह बात कर रही थी और कहा सर आप गुड आफटरनून सर मुझे लगता है आप मेरी पतनी से मिल चुके हो गुड आफटरनून लड़की ने लड़की के पती से कहा फिर पती अपनी पतनी लड़की को बोल डालिंग मैं चाहूंगा कि तुम मेरे बॉस से मिलो ये सौ करोड के उसी प्रोजेक्ट के स्पॉनसर है जिस पर मैं काम कर रहा हूँ लड़की सिच्यूएशन का यू चन देख हैरान रह गई अब साफ दिखाए पड़ रहा था कि ना तो उसकी आँखे नहीं मून कुछ भी कह पाए ऐसी स्थिती थे लड़का बस मुस्कुराया और कहा ठीक है मिस्टर मुझे जाना होगा मेरे पास करने के लिए बहुत महत्वपूर्ण चीजे हैं आज आपको देख कर बहुत अच्छा लगा आपका दिन अच्छा रहे कुछ देर के लिए पती पतनी बस उस लड़के को जाते हुए देखते ही रहे लड़की ने जटके से उबरने की कोशिश करते हुए अपने पती से पूछा क्या वाकई में ये तुम्हारा बॉस था हाँ डालिंग काफी विनम्र व्यक्ति है ना लेकिन उनके जीवन के साथ काफी दुखद कहानी जुड़ी हुई है उन्होंने एक बार मुझे कहा था कि वह एक लड़की से प्यार करते थे लेकिन उसने उन्हें छोर दिया क्योंकि वह तब गरीब थे इस वजह से उन्होंने जीवन में कड़ी मेहनत की और क्योंकि वह होशयार है वह साफल हो गए अब वो एक करोर पती है जो एक महीने में लाखों डॉलर कमाते है लेकिन मैं ये जरूर कहूंगा कि वो उस लड़की से एकदम सच्चा प्यार करते थे इसलिए वो आज भी अपने जीवन में आगे नहीं बढ़ पाए हैं उन्होंने अब तक शादी नहीं की है उद्धरन चिन्ह पती उसके गुनगान गाता रहा पती ने कहा कितनी खुशनसीब होती वो हौरत अगर इस भले आदमी से शादी कर लेती पतनी पूरी तरह से सदमी मेथी और एक शब्द भी नहीं बोल सकी कहानी की सिक्ष दोस्तों जीवन हमारी उम्मीद से भी जादा छोटा है इसलिए दूसरों को उनकी वर्तमान परिस्थितियों के कारण नीचा दिखा कर बहुत अभिमानी या गर्वित होने की जरूरत बिलकुल नहीं है